इसका बाप का वक्त से हम लोग वोट देकर के आते हैं, हमारा बाप दादा भी इनको वोट दिया है।
अच्छा।
तो हम लोग उसका लड़का है, हम लोग भी इसी को वोट देंगे।
अच्छा। इस बार आपके Chakulia के लोग किन किन मुद्दे पे किन किन मुद्दे पे वोट देंगे?
ये Chakulia के लोग तो वोट हम लोगों को देना होगा एन आर सी का मुद्दा में, लॉकडाउन का मुद्दा में, आप किसान आंदोलन का मुद्दा में, हम लोगों का जो सानी एम एल ए है उनको हम लोग को फिर से जिताना है, वोट देना है।
अच्छा, अच्छा, अच्छा,
आज की वो tmc की सरकार की हुकूमत ऐसे नौबत लाया है कि गरीब मजदूर को मजदूरी छोड़ करके उसकी मेला में जा करके फॉर्म जमा करना पड़ेगा, क्योंकि उसी का दल का जो है बड़े बड़े मछली निकल करके bjp में जा रहा है। तो अब ये जोड़ रहा है कि छोटे मछली को कैसे बुझाया जाए, समझाया जाए।
ऐसा है कि हाथ में है ना, यहाँ पर जो है मुखिया नंबर के दबाव में हाथ में tmc का झंडा रह सकता है, bjp का झंडा रह सकता है, लेकिन जो बटन जो दबेगा वो Victor को ही दबेगा।
कितनी ऑफर दिया ममता, खुद सरकार ने ऑफर दिया कि आ जाओ तुम, हमारे जो मंत्री लेना चाहते हैं हम देने के लिए तैयार हैं, लेकिन ये सच्चे बाप के औलाद है और सच्चे दिल से वो जो पार्टी कर रहे हैं अपनी जगह को वो हिलने नहीं दिया।
कब से जुड़े हैं आप पार्टी से?
हम तो बड़ा हमारा दादा का वक्त से पार्टी में हम लोग हैं।
अच्छा, तब से
गुजर गया, बाबा गुजर गया, अब हम लोग आधा उम्र चल रहे हैं।
इसका बाप का वक्त से हम लोग वोट देकर के आते हैं, हमारा बाप दादा भी इनको वोट दिया है।
अच्छा।
तो हम लोग उसका लड़का है, हम लोग भी इसी को वोट देंगे।
जैसे हमारे Victor भाई को हम लोग प्यार से सब कोई बोलते हैं रॉयल बंगाल टाइगर।
अच्छा।
ये रॉयल बंगाल टाइगर है हम लोग का।
अच्छा।
ये अगर सत्ता में ना भी रहे तो फिर भी वो सरकार पे भारी पड़ता है।
अच्छा।
अगर सरकार में जिस वक्त रहेंगे तो उस वक्त क्या हालत होगा।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम अलीमुद्दीन है।
कहाँ से आए?
हम लाहिल से आए।
लाइन कहाँ हुआ?
लाहिल लाहिल जी, कानकी पंचायत से।
कहाँ हुआ पंचायत? कानकी पंचायत तो चल के पैदल ही आते हैं हम?
जी। जी, वहाँ से पैदल आ गए हैं।
चलने में दिक्कत नहीं होती है?
हाँ, दिक्कत तो होता है, लेकिन एम एल ए साहब का जो है आज सभा था यहाँ, सुनने के लिए हम लोग आए हैं।
हाँ। अच्छा।
और हर हालत में हम लोग इनका साथ देंगे।
अच्छा।
इसका बाप का वक्त से हम लोग वोट देकर के आते हैं, हमारा बाप दादा भी इनको वोट दिया है।
अच्छा।
तो हम लोग उसका लड़का है, हम लोग भी इसी को वोट देंगे।
अच्छा। ऐसा क्या खास है इनके परिवार में जो इतने दिनों से आप लोग जुड़े हुए हैं और वोट दे रहे हैं?
जी, कोई भी बात होगा तो ये साथ देगा हर हालत में। लेकिन हम जो है नॉर्थ बंगाल में भर्ती थे तो इसका बाप हमको जो है पी जी आई ले गया था कलकत्ता इलाज के लिए।
अच्छा।
हमारा पैर में जो है सात बीघा ज़मीन बेच के नहीं हुआ, वो रड लगा तो लंदन से ना कहाँ से लाया डॉक्टर, तो इसका बाप जो है हमारा वहाँ इलाज करवाया था।
अच्छा, जो इनके पिताजी रमजान अली, उन्होंने आपका इलाज करवाया?
जी जी, इलाज करवाया था, इसलिए हम लोग इसको छोड़ेंगे नहीं।
अच्छा।
हर हालत में फ़ोन भी करेंगे तो रिसीव करेगा हम लोगों का, हर वो साथ दे रहा है हम लोगों का, तो हम लोग भी इसका साथ देंगे।
क्या नाम है चाचा?
रफ़ीक आलम।
कहाँ से आप?
लाइल से।
पंचायत का नाम बताइए।
कानकी।
कानकी वहाँ से भी सुनने आए थे यहाँ?
जी। जी।
कितना दूर होगा कानकी यहाँ से?
मोटा आठ किलोमीटर।
आठ किलोमीटर। तो
लाइन से वहाँ से कानकी से पंद्रह किलोमीटर।
किसी काम से भी आए थे या सिर्फ यहाँ सुनने के लिए मीटिंग में?
नहीं, सिर्फ सुन मीटिंग में आए थे, मीटिंग में आए थे।
सिर्फ मीटिंग में आए थे। अच्छा, तो किस चीज़ के लिए मीटिंग रखा गया था?
ये पार्टी के लिए, वोट के लिए।
पार्टी का कार्यकर्ता पार्टी के?
जी।
अच्छा, तो किसान आंदोलन की बात जो कही गई कि बीस तारीख को रैली निकालेंगे, जाएंगे आप साथ?
यहाँ तैयार हैं, पैदल जाएंगे।
पैदल जाएंगे? कानकी से आपका कानकी से इस्लामपुर कितना किलोमीटर है?
तो वो मोटा मोटी कम से कम चालीस किलोमीटर होगा।
चालीस किलोमीटर पैदल चल लेंगे?
हाँ चलेंगे।
अच्छा, और क्या क्या अच्छा लगा है?
मोटा मोटी तो ठीक ही लगा सब। इलेक्शन का भी गप हुआ, किसान आंदोलन का भी गप हुआ, ये सारा ही गप तो ठीक ही है।
ठीक है। अच्छा, इस बार आपके Chakulia के लोग किन किन मुद्दे पे किन किन मुद्दे पे वोट देंगे?
ये Chakulia के लोग तो वोट हम लोगों को देना होगा एन आर सी का मुद्दा में, लॉकडाउन का मुद्दा में, आप किसान आंदोलन का मुद्दा में, हम लोगों का जो स्थानीय एम एल ए है उनको हम लोग को फिर से जिताना है, वोट देना है।
अच्छा। अच्छा। अच्छा, हम्म, अच्छा अच्छा। कब से जुड़े हैं आप पार्टी से?
हम तो बड़ा हमारा दादा का वक्त से पार्टी में हम लोग हैं।
अच्छा, तब से।
वो गुजर गया, बाबा गुजर गया, अब हम लोग आधा उम्र चल रहे हैं।
हाँ,
हम Chakulia पंचायत का है।
Chakulia पंचायत की पार्टी के कार्यकर्ता हैं, मेंबर हैं।
हाँ, पार्टी का मेंबर है हम। हम्म
तो अभी आज का ये प्रोग्राम किस का मकसद क्या था?
ये प्रोग्राम का मकसद यही है कि ये इलेक्शन का जो बेगुल अब बज चुका है, बजने वाला है, उसका वो लोग तो तैयारी जैसे द्वारे द्वारे कर रहा है और घर घर जाके करना चाहता है, लेकिन वो तैयारी tmc party यानी द्वारे द्वारे के मतलब जो चीज़ है, तो हम बोल रहे हैं कि आज मान लो Chakulia के अवाम पूरा बहुमत तो दिया है tmc को, आज उसी का मेंबर, उसी का प्रधान, उसी का जिला परिषद, उसी का समिति, सब कुछ है, लेकिन आज उसको भरोसा नहीं कि गरीब मजदूर को आज मजदूरी छुड़वा करके ला करके एक मेला लगवा रहा है।
हम्म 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 कौन लोग, मतलब tmc? हम्म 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 अच्छा। हम्म हम्म अच्छा।
क्यों? उसके घर में जमा करने से क्या वो उसका काम नहीं होता?
हम्म किस चीज़ के लिए मेला लगवा रहा है?
पहले तो होता था, लेकिन आज ये मान लो कि क्या कह रहे हैं, स्वास्थ्य साथी कार्ड के लिए, राशन कार्ड के लिए ये मेला क्यों लगवाया जाता है?
अच्छा।
क्योंकि मेंबर पहले का ज़माने का, तो ये क्या कह रहा है, उन्नीस सौ पचासी में जो हमारे हरिशंकर झा यहाँ के Chakulia के प्रधान थे, तो वो राशन कार्ड बना करके घर घर ले जाके हर किसी के घर में पहुँचाया था।
हम्म हम्म अच्छा।
लेकिन आज की प्रधान, आज की वो tmc की सरकार की हुकूमत ऐसे नौबत लाया है कि गरीब मजदूर को मजदूरी छोड़ करके उसकी मेला में जा करके फॉर्म जमा करना पड़ेगा।
अच्छा।
क्यों? क्योंकि उसका मजदूरी ख़त्म होगा, क्योंकि उसका मेला में अब आदमी नहीं रहने वाला है, क्योंकि उसी का दल का जो है बड़े बड़े मछली निकल करके bjp में जा रहा है।
अच्छा,
तो अब ये जोड़ रहा है कि छोटे मछली को कैसे बुझाया जाए, समझाया जाए, तो मेला लगाओ।
तो वाम के लोग भी तो जाते हैं, bjp में गए हैं तो वाम के नेता भी, लेफ्ट का नेता सब भी तो गया है।
बम के नेता अगर देखिए, लेफ्ट के नेता जुलूम के मारे जो डर के थे वो डर के मारे चले जाते हैं।
हाँ। अच्छा।
है तो हमारी एक शेर पूरे हिंदुस्तान के अंदर कितनी ऑफर दिया ममता, खुद सरकार ने ऑफर दिया कि आ जाओ तुम, हमारे जो मंत्री लेना चाहते हैं, हम देने के लिए तैयार हैं, लेकिन ये सच्चे बाप के औलाद है और सच्चे दिल से वो जो पार्टी कर रहे हैं, अपनी जगह को वो हिलने नहीं दिया।
अच्छा। अच्छा, कब ऑफर दिया था ममता जी ने?
ये दो हज़ार सोलह से पहले भी दिया था, दो हज़ार सोलह के बाद भी दिया है, आज भी दे रहा है। आज भी उसको ज़रूरत है। आज भी प्रशांत किशोर उसको बार बार फ़ोन करता है कि आ जाओ tmc में, तुम्हें जो मंत्री लेना है लीजिए, क्योंकि फिर हमारी ये अवाम की स्वार्थ में जो जीने वाला इंसान बिकने के लिए वो कभी नहीं जाएगा।
अच्छा। हाँ।
मेरा नाम संजय रेजा है।
हाँ, कहाँ से हैं?
हम जो है सुरजापुर से हैं, सुरजापुर वन ग्राम पंचायत।
अच्छा, बताइए क्या कहना है?
और जो आप जो बोले हैं कि यहाँ का Chakulia का माहौल क्या है, तो Chakulia का माहौल ऐसा है कि हाथ में है ना, यहाँ पर जो है मुखिया मेंबर के दबाव में हाथ में tmc का झंडा रह सकता है, bjp का झंडा रह सकता है, लेकिन जो बटन जो दबेगा वो Victor को ही दबेगा।
अच्छा, तो मुखिया मेंबर दबाव डाल के अपना पार्टी में जोड़ लेता है,
वो तो गुंडागिरी करता है और बहुत सारा जो है दलाली चालू कर दिया है।
करके। अच्छा,
और tmc का एक भी नेता दिखाइए कि सही तरीके से काम कर कर रहे हो। सब नेता जो है दलाली करता है tmc का। और और मोदी जो हमारे साथ जो ये खेल खेल रहा है, तो उसका अगर असली खिलाड़ी अगर देखें तो वो है mamata banerjee.
अच्छा, ऐसा क्यों? ऐसा क्यों?
क्योंकि मोदी मोदी का जो फूल है और mamata banerjee का जो फूल है, घास फूल और पद्म फूल का जो जड़ है मिट्टी के नीचे, उसका जड़ जो है एक ही जड़ है।
अच्छा, एक ही जड़ है दोनों का?
दोनों का एक है।
अच्छा, ऐसा क्यों कह रहे हो, थोड़ा बताइए, एक्सप्लेन कीजिए।
नहीं, ऐसा ऐसा जो है ना वो मिला हुआ है दोनों।
अच्छा, मिला हुआ है,
दोनों जो है ना मोदी और दीदी जो है ना मिला हुआ है।
दोनों तो एक दूसरे के खिलाफ इलेक्शन लड़ते हैं।
नहीं, लड़ते हैं,
पार्टी से तो सब छोड़ छोड़ के उधर जा रहा है।
लड़ते हैं लेकिन दोनों मिला हुआ है।
कैसे मिला थोड़ा बताइए, क्या कैसे मिला, मतलब कुछ साथ में किया है, गठबंधन किया, क्या किया?
आप बताइए, वाम फ्रंट के वक्त में एक भी bjp नहीं था, mamata banerjee रियल मंत्री थी उस वक्त। अभी देखो tmc में अट्ठारह bjp आ गई।
अच्छा, पहले गठबंधन था उसके हिसाब से कह रहे हैं। पहले mamata banerjee एन डी ए में थी इसलिए।
आप देखिए वाम फ्रंट में एक भी bjp नहीं, नहीं था। अच्छा। आज देखिए कितना bjp हो रहा है।
अब वाम फ्रंट के लोग जो छोड़ के bjp में जा रहे हैं,
वाम फ्रंट के वो तो डर के मारे और उस लोगों को गलत फहमी है।
अच्छा,
इसलिए जा रहे हैं, पैसों की लालच में कोई लोग जा रहे हैं।
अच्छा,
और जो है जो ये जो है रब्बानी हो या कोई भी हो, एम एल ए साहब ने अभी जो बोला है, जो ये सब जो है पहले कांग्रेस कर रहे थे, लेकिन अभी जो है दो टके में बिक के tmc में आया है और तीन टके में अगर लालच दे उनको bjp वाला तो bjp का झंडा पकड़ लेंगे।
अच्छा, कहाँ से हैं आप, घर कहाँ हुआ?
मालिन गाँव।
पंचायत?
तो चापुर।
तो आप पार्टी से जुड़े हैं ऐसे ही सुनने आए थे?
पार्टी से पार्टी से जुड़े।
Forward Bloc से जुड़े हैं?
हाँ, फॉरवर्ड ब्लॉक से जुड़े।
तो किन मुद्दों पे इस बार Chakulia के लोग वोट करेंगे?
क्या मुद्दा रहेगा?
हमारा हमारा फॉरवर्ड ब्लॉक है ना, उसी में रहेंगे।
अच्छा, तो कुछ तो मुद्दा सोचे होंगे ना कि क्या आप लोग कार्यकर्ता हैं, लोगों के बीच जाते हैं तो लोग क्या कहते हैं कि इस बार क्या मुद्दा रहेगा वोट का? bjp को रोकने के लिए वोट करेंगे या सी एन आर सी, किसान आंदोलन, क्या मुद्दा है?
किसान आंदोलन के लिए।
किसान आंदोलन के लिए। अच्छा, किसान आंदोलन जो बीस तारीख को पैदल यात्रा रखा गया, आप जाएंगे उसमें?
हाँ, इंशाल्लाह जरूर जाएंगे, जाएंगे जाएंगे।
सब हम लोग सब जाएंगे।
आप लोग की तरफ ओवैसी के पार्टी का कोई चर्चा है? ओवैसी का पार्टी जो इधर जीतता है, बगल में जो किशनगंज में जीतता है, यहाँ पे वो लोग कुछ नहीं कर रहा है।
नहीं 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 नहीं, कुछ नहीं नहीं है, नहीं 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 नहीं
अच्छा, यहाँ पे इलेक्शन लड़ेगा लग रहा है?
नहीं नहीं नहीं,
यहाँ पे नहीं लड़ेगा? घोषणा किया है तो कहाँ पे लड़ रहा है? उधर मुर्शिदाबाद से।
हाँ, उधर उधर ही लड़ सकता है, हम लोग के इधर नहीं लड़।
लड़ सकेगा, यहाँ पाएगा नहीं, यहाँ पाएगा नहीं, यहाँ लड़ेगा, यहाँ यहाँ पाएगा नहीं, वो वो भी से लड़ेगा, यहाँ यहाँ पाएगा नहीं।
चलिए ठीक है, पाएगा नहीं यहाँ। हाँ बताइए, एक एक सेकंड, चाचा चाचा बोल रहा है, फिर से फिर से बोलिए।
हम हाँ हम लोग के नाम जिम लगता है, जिम लगता है, चिकन घर पड़ता है।
हाँ फिर से क्या बोल रहे हैं? हाँ नहीं, क्या बोल रहे हैं? ओवैसी यहाँ पे नहीं।
अवश्य आप वोट नहीं पाएगा, मुसलमान हम खेम में देगा नहीं, दो चार है तो देगा नहीं, हाँ देगा नहीं वोट।
अच्छा, कोई है उसका पार्टी का यहाँ पे? कुछ आदमी है यहाँ पे। अच्छा, कोई नहीं देगा वो।
हाँ लड़ाई ये तीन पार्टी का लड़ाई है, थोड़ा वो लोग और ये tmc और bjp, ये तीन तीन पार्टी से लड़ाई होगा।
हाँ
वो प्रधान हमारा गांव में सब खा लेता है, हाल बोल के खा लेता, सब खाता है उसका बीवी प्रधान बस।
अच्छा, हाँ हाँ, कहाँ से हैं?
हम भी Chakulia ही से हैं, विद्यानंदपुर मेरा जीपी पड़ता है जी।
अच्छा, पंचायत Chakulia ही हो,
नहीं, पंचायत मेरा विद्यानंदपुर पड़ता है, गांव मेरा कहलगांव पड़ता है
पार्टी के कार्यकर्ता है।
जी। ये जे साधारण कर्मी के हिसाब से हैं पार्टी में,
अच्छा, क्या रोल रहता है आपका साधारण कर्मी के तौर पर?
जितना तक होता है हम लोग का एज ए कर्मी पार्टी के लिए हम लोग मेहनत करते हैं, और जहाँ तक होता है हम लोग पार्टी का हर तरह का काम हम लोग निभाने का काम करते हैं, चाहे इलेक्शन के टाइम में हो, ऐसे टाइम में हो, जहाँ तक हम लोग का सहयोग होता है पार्टी को करने का हम लोग करते हैं।
हम्म हम्म अच्छा, हम्म अच्छा, इस बार आप लोग की पार्टी का स्ट्रेटजी क्या रहेगा?
स्ट्रेटजी क्या है अभी तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि अभी बेरोजगारी बढ़ चुका है, किसानों का फसलों का सही से दाम नहीं जा रहा है, और यहाँ पे एम एस पी के बाद जो आप जो कर रहे थे, यहाँ पे एक जैसे सेंट्रल में मोदी सरकार है, उसी तरह से हम लोग का स्टेट में ममता सरकार है।
हाँ हम्म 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 अच्छा, हम्म
ये दोनों सरकार जो है एक सिक्के का दो पहलू है, ये अगर हेड है तो वो टेल है।
हम्म अच्छा,
जैसे यहाँ पे कुछ दलालों को अभी कुछ दिन से हम लोग के यहाँ पे जो है अनाज खरीदारी चल रहा है, धान का खरीदारी शुरू हुआ है, मगर वहाँ पे हर एक किसान से क्विंटल में अट्ठारह से बीस के जी ढलता लेता है।
हम्म अच्छा, हम्म अच्छा,
ढलता लेने का मतलब क्या है, वो कमीशन खोरी।
हम्म
ये सरकार जो है कमीशन खोरी के बेसिस पे ही टिका हुआ है, उसके अलावा कुछ नहीं है।
अच्छा,
और जैसा अभी हम लोग का बेरोजगारी, मोदी जी ने बोला था दो करोड़ युवाओं को नौकरी देंगे हर साल, उसी तरह से हमारी दीदी ने बोला था कि दस लाख, दस लाख युवाओं को हर साल हम लोग नौकरी देंगे, मगर दोनों का जो है ज़मीनी लेवल पे जो है जीरो है, ग्राउंड रिपोर्ट जीरो है। आज तक देख लीजिए।
अच्छा, गठबंधन के बारे में थोड़ा बात करते हैं। बिहार में जैसे कांग्रेस की वजह से आर जे डी को नुकसान हुआ कि मतलब जितना सीट कांग्रेस को मिला वो जीत नहीं पाई, सत्तर में से सिर्फ उन्नीस सीट ही जीत पाई। तो यहाँ पे लगता है कांग्रेस से गठबंधन में इस बार जाना लेफ्ट का सही कदम है, फायदा होगा इससे?
नहीं, सबसे पहली बात है ये तो स्टेट कमेटी का फैसला है, जो लेफ्ट फ्रंट की स्टेट कमेटी है।
आप लोग को ग्राउंड लेवल पे क्या लग रहा है, फायदा होगा उसका?
नहीं, ग्राउंड लेवल पे फ़ायदा निश्चित है, दिख रहा है, क्योंकि अभी जो है स्टेट प्रेसिडेंट जो है कांग्रेस का अधीर रंजन चौधरी बना दिया गया है।
दिख रहा है, दिख अच्छा।
वो खास करके मास लीडर भी है और हम लोग का रॉबिन हुड के नाम से जाना जाता है पूरे बंगाल में।
अच्छा, हाँ,
और उससे जो है काफ़ी पार्टी कार्यकर्ता में, कांग्रेस के पार्टी कार्यकर्ताओं में बहुत ज़्यादा हौसला आया है, खास करके जवानों में।
रॉबिन हुड, रॉबिन हुड क्यों कहते हैं उनको?
रॉबिन हुड क्यों कहते हैं? क्योंकि वहाँ का वो मास लीडर है। जैसे हमारे Victor भाई को हम लोग प्यार से सब कोई बोलते हैं रॉयल बंगाल टाइगर।
हम्म, अच्छा।
ये रॉयल बंगाल टाइगर है हम लोग का।
अच्छा,
ये अगर सत्ता में ना भी रहे तो फिर भी वो सरकार पे भारी पड़ता है।
हाँ, अच्छा,
अगर सरकार में जिस वक्त रहेंगे तो उस वक्त क्या हालत होगा, ये भी सोचने वाली बात है। अभी सरकार में नहीं है फिर भी जो है mamata banerjee को उसका नानी का याद दिला देता है हमारे भाई साहब।
हम्म, अच्छा,
और जब अगर सत्ता में रहेंगे तब जो क्या होगा पता नहीं। इसीलिए हम लोग प्यार से उनको रॉयल बंगाल टाइगर कहते हैं।
चलिए, नाम बताइए पहले,
मेरा नाम है मोहम्मद इरफान आजम, हम सुरजापुर वन से हैं।
कहाँ से हैं आप? सुजापुर वन। पंचायत का नाम सुजापुर वन।
जी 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 पार्टी से जुड़े।
आप भी पार्टी से जुड़े हैं, क्या मकसद था आज के इस, इसका?
ये हमारा कर्मी सभा था और इससे हम लोग सारे कर्मी को हौसला दे रहे थे और हौसला देने के बाद यही सब बात हो रहा था, जैसे कैसे हम लोग अपना पार्टी का सिद्धांत को लोगों के बीच में ले जाएं और आदमियों को समझाए बुझाए, यही लेकर के ये हमारा यहाँ प्रोग्राम था।
हम्म अच्छा, आपका फॉरवर्ड ब्लॉक बहुत सीमित गया हो गया, मतलब दो ही दो ही विधायक है ना अभी फॉरवर्ड ब्लॉक का,
दो ही विधायक हैं,
तो इससे कैसे आगे बढ़ेंगे आप लोग, क्या प्लान?
बढ़ेंगे हम लोग अपना मेहनत से बढ़ेंगे, क्योंकि अभी तो पहलू का दो सिक्का जैसे बोल बोल दिए तो उससे हम लोग को हम लोग को मेहनत करेंगे जो उन लोग का दोनों का पर्दा फाश हो।
हम्म, इस इलाके में किस किस विधानसभा में फॉरवर्ड ब्लॉक लड़ेगी? उत्तर दिनाजपुर में
इसमें तो ये अभी पार्टी ही डिसीजन लेगा।
नहीं, ऐसे मतलब ट्रेडिशनली कौन कौन सा सीट आप लोगों का है?
जैसे कि हम लोग का आपका क्या बोलता है करंदगी, करंदगी तो फाइनल है लड़ेगा, और जी Chakulia, ये दो तो हम लोग का फाइनल ही लड़ेगा।
अच्छा, करंदगी Chakulia.
इसके बाद अब सीनियर जो हैं वो हमारे वो फैसला करेंगे जो क्या है नहीं है।
हमारा नाम है बिलाल मंत्री साहब, पी एस चकलिया थाना, उत्तर दिनाजपुर, बेलन पंचायत।
कहाँ से हैं आप? हाँ,
चौदह नंबर वार्ड।
पूरा नाम क्या बोले?
बिलाल मंत्री।
मंत्री का है?
हाँ।
मंत्री थे आप?
मंत्री था, जब हफीज साहब मंत्री हुआ उस नाम डाक नाम हो गया।
हाँ। अच्छा, तो हफीज साहब, अच्छा, रमजान साहब के भाई हफीज साहब जब मंत्री बने तो आपको लोग मंत्री बोल दिए, क्या है ऐसा क्यों?
जेल भी काटे हैं वो अस्पताल भांग के। हाँ, नाम बोल दिया। ऐसे मंत्री का बच्चा है।
अच्छा, कार्यकर्ता है तो आपको भी मंत्री बोल दिया।
हाँ, मंत्री बन दिया।
तो मंत्री वाला कोई काम किया आप उस टाइम में?
मंत्री वाला काम किया है, नौकरी वोकरी दिया है, नौकरी दिया है तीन आदमी को।
क्या जैसे? हम्म, नौकरी दिए लोगों को। अच्छा, कहाँ पे नौकरी दिए, किस किस?
और काम किया है, सुख दुख में साथ में रहता है वो सब।
अच्छा, हाँ,
हम्म और ये जो tmc वाला है ना, मिठाई खिलाता, पीछे में दस हज़ार बीस हज़ार रुपया टनता है, यही सब गलत करता है।
हम्म हम्म,
इसीलिए मैंने Victor को सब चाहता है।
अच्छा, किस बात के लिए पैसा टानता है?
टनता है तो नौकरी देंगे, रोजवाली काज देंगे, लेबर कार्ड बना देंगे,
अच्छा, तो आप जो नौकरी दिए तीन लोगों को, तो आप जो तीन लोगों को नौकरी दिए थे तब तो पैसा नहीं लिए थे?
रेशम कार्ड बना देंगे ना। हम लोग पैसा नहीं लेते, नहीं लिए पैसा तो ये गवाह है, एकदम पूरा गवाह है।
एक पैसा नहीं लिया। अच्छा, तो उन लोगों का नौकरी बचा हुआ है ना, चला गया नौकरी अभी?
नौकरी है अभी।
उन लोगों का है। किस चीज़ में नौकरी करता है लोग?
हाँ, वो एक आदमी है हमारा डी I B office में, एक आदमी फॉरेस्ट ऑफिस में है, तीन आदमी तीन पोस्ट में है।
हम्म हम्म, आप क्या करते हैं?
हम वैसे खेती गृहस्थ व्यवसाय करते हैं, लेकिन साठ किलो साठ मीटर जाएगा तो भी हम जाएंगे इस्लामपुर, कलकत्ता तक पहुंचाएंगे पैदल।
खेती गृहस्थी करते हैं। अच्छा अच्छा, जो रैली का बात बोले ये कानकी से इस्लामपुर जो जाएगा तो आप पैदल जाइएगा?
हाँ, रैली का बात जो बोला है, हाँ इस्लामपुर तो छोटे बात है, कलकत्ता जाना होगा तो जाएंगे पहले।
कानपुर से का, ये कानकी से कलकत्ता पैदल?
हाँ, पैदल चला जाएंगे, हुकूमत होगा तो चला जाएंगे,
अच्छा, हम्म, आदेश होगा पार्टी का चले आएंगे।
तो चला जाएंगे, जेल भी काट लेंगे, ये बया हाथ काट देंगे वो भी, लेकिन वोट उसको देंगे, लेकिन tmc का नहीं, हालात से नहीं जीतेंगे
अच्छा, हम्म, अच्छा, नहीं जीत पाएगी tmc.
ना, कभी नहीं जीत पाएगा यहीं पर।
तो आप खुद किसान हैं, तो बंगाल के किसानों का क्या हाल है? आप लोग को एम एस पी वगैरह सब मिल पाता है?
किसान का हाल का बहुत बुरा है।
कि, किस चीज़ की खेती किए थे इस बार?
इस बार भुट्टा का खेती तो रोपा का खेती
कैसे बेचे, क्या रेट में?
अठारह सौ टका कुल्टन
अठारह सौ। हाँ, अठारह सौ का रेट मिल गया यहाँ पे?
हाँ मिला है।
अच्छा, एम एस पी कितना है यहाँ पे?
एम एस पी हमारा नहीं है ना,
एम एस पी यहाँ पे नहीं है। अच्छा, अठारह सौ रेट क्या लगता है सही है?
सही नहीं।
सही नहीं है? ये तो ये तो बारह सौ कह रहे हैं।
वो वो बचता है अठारह सौ और देहात में लेता है बारह सौ।
हाँ, अच्छा, आप कहाँ जाते हैं?
कॉन्ट्रैक्ट से लेता है, कॉन्ट्रैक्ट से।
अठारह सौ आपको कहाँ मिला रेट?
वो ये आता है ये ए डी ऑफिस में, दलकला में
कहाँ? दलकोला में? दलकोला में अठारह सौ। अच्छा, और घर यहाँ पे छोटा मार्केट में बारह सौ लेता है।
बारह सौ लेता है।
हम्म, तो दालकोला ले आने का भी तो किराया खर्चा है।
दो धंधा है ना, होगा, खर्चा आता है।
अभी फिर क्या लगाए?
अभी भुट्टा
फिर भुट्टा? दोनों दोनों सीजन भुट्टा ही लगाए?
दोनों से भुट्टा भी भुट्टा होगा। भुट्टा तो बाहर देश में नहीं ठेला है ना ममता सरकार, राज्य सरकार ना ठेलेगा, राज्य सरकार बोलेगा केंद्र सरकार को, तब तो माल तो जाएगा बाहर में, बाहर में सौदा होता होगा ना।
हम्म हम्म हम्म, अच्छा,
तो इसको तो नींद पड़ता है खाली रोज भेली, ये भेली, वो भेली, रेशम कार्ड भेली, ऐसे वो बुलाता है खाली ममता घर मर घर मर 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 सरकार होता है।
क्या
हाँ, चापड़ का पंचायत का बोले हैं, इकरामुल का बोले हैं उस दिन, ये लोग को का है भावता माच में फैलते हैं जी।
हम्म
हाँ, ये तो आधार कार्ड बनता है डेली, रेशम कार्ड डेली बनता है, स्वास्थ्य साथी कार्ड बारह महीना भी बोलता है, और पंचायत का समय आ गया, वोट का समय आ गया तो तुम्हारा घर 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 में ममता सरकार घूमता है।
कहाँ से आप?
बंगाल या नूरी नगर कमास से साबुट्टू।
पंचायत का नाम क्या है? हाँ अच्छा, बताइए, आप पार्टी के कार्यकर्ता हैं?
हाँ, पार्टी का कार्यकर्ता है।
हाँ, तो क्या कहना है इस बार इस चुनाव के बारे में कुछ? क्या है, Chakulia के लोग किस आधार पे वोट करेंगे?
वोट आप कोई कुछ भी कर सके, लेकिन सबको देखना है, Victor को देखना चाहिए, क्योंकि हमारा घर का है ये।
हाँ, अच्छा अच्छा,
घर में अगर छत है तो Victor भाई है।
हम्म,
और मैं सबको इसीलिए को कहता हूँ, मेरी माँ बहन को, भाई बंधु को, तो Victor भाई को जिताओ, अपना बंगाल को बचाओ।
हमारा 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 नाम मोहम्मद जिम अख्तर है, जिम चिकनी घर है हमारा, सापुट्टू है।
हाँ, क्या नाम है? नाम पहले बताइए अपना। हाँ, कहाँ घर हुआ आपका? पंचायत का नाम? हाँ बताइए आप।
प्रधान हमारा हसम हमारा गांव में है, सब मार चुट के खा लेता है, रुपया भी उठाता है दस दस खाता से, हम लोग टिप लेता है, टका नहीं देता है सब।
हम्म हम्म, तो विधायक जी को शिकायत नहीं की?
हाँ?
विधायक जी को बताया नहीं?
अभी नहीं बोला, आप कल बोलेंगे।
कल बोलिएगा, आज बोलिए, आज आए हैं तो।
तो विधायक हमारा प्रधान है नहीं, सिर्फ हमारे गांव में है, सब रुपया खा लेता है, माटी भी जिससे भी हाल बोलता है, जिससे भी करता है हाल, सारा भूमि का जमीन रास्ता है, रास्ता भी बंद कर दिया है, इसलिए हम लोग मार के उसका घर जला दिए है।
हाँ, अच्छा, हम्म,
अब केस को केस हुआ है, केस का फैमिली हम केस का पेड़ ये करता है, बिटकर करता है, इसलिए हमारे पार्टी पार्टी हम फ्रॉड ज्वाइन करते हैं आज।
हाँ, अच्छा, हाँ, कहाँ से आए?
नाम है अब्दुल्ला फारूकी। मैं उत्तर निजामपुर टू शिवरामपुर बूथ से आया हूँ, ग्राम पंचायत से।
अच्छा, शिवरामपुर ग्राम पंचायत।
हाँ
अच्छा, तो आप पार्टी के कार्यकर्ता हैं?
हाँ, पार्टी का कार्यकर्ता इसलिए आए हैं कि हम लोगों का जो है पार्टी तो बहुत दिन से बहुत लोग करते हैं, लेकिन पार्टी का एक ही है, कोई किसी को खाट के खिलाएगा नहीं, कमा के खिलाएगा नहीं, लेकिन जो काम देता है, मतलब टाइम टू टाइम में कोई दिक्कत होता है, कुछ होता है तो वो जाके साथ देता है, यही सबसे बड़ा मतलब ये है।
हम्म हम्म, अच्छा, हाँ
इसीलिए हम लोग पुराना पकड़ के हैं और पकड़ के रहेंगे। सबका यही सोच है, कोई किसी को मतलब खाट के खिलाएगा नहीं, वो दुख सुख में काम देगा, कोई मतलब कोई बीमारी होता है तो उसका साथ देता है, यही फ़ायदा है हम लोगों का।
हाँ।
इसीलिए उनको हम लोग मतलब कैंडिडेट चुन के रखे हैं।